CBSE Worldz में आपका स्वागत है। तो हम पढ़ रहे थे class 7 science का फर्स्ट चैप्टर जिसका नाम है nutrition in plants, और 4 वीडियोस इस चैप्टर के अपलोड हो चुकी हैं। आज इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक हम डिस्कस करेंगे। तो पिछले वीडियोस अगर आपने नहीं देखी तो राइट साइड में ऊपर एक आई बटन बनकर आ रहा होगा, वहाँ से क्लिक करके देख सकते हो। तो आज का हमारा टॉपिक है 1.5 how nutrients are replenish in the soil. Replenish का मतलब होता है फिर से भर जाना, यानी आपने प्लांट ग्रो किया, वो प्लांट क्या करेगा, सॉइल से न्यूट्रिएंट्स इस्तेमाल करेगा, तो सॉइल के अंदर जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो कम होने लगेंगे। तो फिर से सॉइल के अंदर न्यूट्रिएंट्स कैसे आते हैं वो इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे। क्या आपने देखा है फार्मर को स्प्रेडिंग मैन्योर और फर्टिलाइजर, मैन्योर यानी ये जो आपकी खाद होती है, बहुत टाइप की होती है, जैसे गाय के गोबर वगैरह डाला जाता है, और जो आपके फर्टिलाइज़र हो गए जिसे हम उर्वरक कहते हैं, हो सकता है अगर आप खेत वगैरह गए होगे तो देखा होगा कि किसान क्या करते हैं, पैकेट या एक बोरी के अंदर उनके पास कोई चीज़ होती है जो कि मिट्टी के अंदर डालते हैं, तो वही आपका फर्टिलाइज़र होता है। तो खाद हो गया या उर्वरक हो गया, मैन्योर या फर्टिलाइज़र, वो फील्ड में डालते हुए हो सकता है आपने देखा होगा, या गार्डन वगैरह के अंदर डाला जाता है, लॉन वगैरह के अंदर या पॉट वगैरह के अंदर, यानी जहाँ पर भी आपको प्लांट ग्रो करना होता है तो वहाँ मिट्टी में आप डालते हो ये सारी चीज़ें। क्या आप जानते हो कि ये क्यों डाला जाता है, ऐसा क्या रहता है इसके अंदर? तो आप ये पढ़ चुके हो कि प्लांट क्या करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं, मिनरल्स हो गया, न्यूट्रिएंट्स हो गया, जो सॉइल के अंदर होता है उसे एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो न्यूट्रिएंट्स का जो अमाउंट है सॉइल के अंदर कीप ऑन डिक्लाइनिंग, यानी कम होता जाता है। प्लांट यूज़ करता जाएगा, सॉइल के अंदर न्यूट्रिएंट्स कम होते जाएंगे। अब जो आपके फर्टिलाइजर्स हैं या मैन्योर हो गए, इनके अंदर क्या होते हैं, न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जैसे कि आपका नाइट्रोजन हो गया, पोटेशियम हो गया, फॉस्फोरस हो गया, ये सारे न्यूट्रिएंट्स फर्टिलाइजर और मैन्योर के अंदर प्रेजेंट रहते हैं। तो हम टाइम टू टाइम क्या करते हैं, ये न्यूट्रिएंट्स सॉइल के अंदर डालते रहते हैं, यानी सॉइल के अंदर न्यूट्रिएंट्स कम हुए और हमने बाहर से मैन्योर डाल दिया या फर्टिलाइज़र डाल दिया, जिनके अंदर बहुत ज़्यादा अमाउंट में ये नाइट्रोजन, पोटेशियम, फॉस्फोरस, ये न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट होते हैं। तो सॉइल में कम होगा तो आपने डाला तो वो पूरा हो जाएगा। तो हम प्लांट को ग्रो कर सकते हैं और उन्हें हेल्दी रख सकते हैं अगर जो न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट है प्लांट को, यानी जितने न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत है उसको हम पूरा कर सकें। अब आमतौर से जो क्रॉप प्लांट्स होते हैं, यानी जो आपका गेहूं, चावल, इस तरह के जो पौधे होते हैं, वो बहुत ज़्यादा नाइट्रोजन को एब्जॉर्ब करते हैं। तो जो सॉइल है वो डिफिसिट यानी कमी हो जाती है नाइट्रोजन की। और ये चीज़ आप पढ़ चुके हो कि जो नाइट्रोजन गैस है वो बहुत ज़्यादा अमाउंट में हमारे एयर में प्रेजेंट है, लेकिन प्लांट उस नाइट्रोजन गैस को यूज़ नहीं करते। कार्बन डाइऑक्साइड तो उस तरह से यूज़ करते हैं कि आपकी लीफ है, लीफ के अंदर टाइनी पोर्स होते हैं, छोटे छोटे होल्स होते हैं जिसे हम स्टोमेटा कहते हैं। हमारे आसपास जो कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट है वो इसी होल के अंदर होते हुए लीफ के अंदर चली जाती है, लेकिन नाइट्रोजन इस तरह से नहीं जाती। तो प्लांट जो नाइट्रोजन लेते हैं वो सॉल्युबल फॉर्म में लेते हैं, यानी ये चीज़ हम देख चुके हैं कि बैक्टीरिया क्या करता है, हमारे एटमॉस्फेयर में जो गैस के फॉर्म में नाइट्रोजन है उसको लेते हैं और उसको बदल के पानी के अंदर मिक्स कर देते हैं, उसका सोल्यूशन बना लेते हैं, सॉल्युबल बना लेते हैं, और उसके बाद रूट्स में जाकर फिर वहाँ से लीफ तक पहुँच जाता है। तो जो बैक्टीरिया ये काम करता है उसे हम क्या कहते हैं, राइजोबियम। अब देखो यहाँ बैक्टीरियम लिखा है, बैक्टीरियम एक बैक्टीरिया होता है तो उसको हम कहते हैं, यानी एक के लिए हम बैक्टीरियम यूज़ करते हैं और बहुत सारे जब होते हैं तो उसे हम बैक्टीरिया कहते हैं।
तो ये जो बैक्टीरिया में इसे हम राइजोबियम कहते हैं, और ये क्या करता है, एटमॉस्फेयर में जो हमारे नाइट्रोजन प्रेजेंट है उसको कन्वर्ट करता है यूजेबल फॉर्म में, यानी जिस फॉर्म में प्लांट यूज कर सकता है। लेकिन एक खास बात ये कि जो राइजोबियम बैक्टीरिया है ये अपना फूड खुद से नहीं बनाते, ये जिस प्लांट के अंदर रहते हैं उसी प्लांट से न्यूट्रिएंट ले लेते हैं। तो ये रहते कहाँ पर है, जो जड़ें होती है ना, रूट्स होती हैं कुछ प्लांट की, जैसे आपका ग्राम हो गया यानी चना, पीस यानी जो मटर हो गई, मूंग हो गई, बीन्स हो गई जैसे आपका राजमा हो गया, या और भी जो लेग्यूम्स हो गया। लेग्यूम्स क्या होते हैं, देखो फूड को हमने कई तरीके से डिवाइड किया है, यानी कई पार्ट में हमने डिवाइड कर दिया, अलग अलग टाइप बना दिया है, जिसमें से एक टाइप आपका सीरियल्स हो गया, जैसे अनाज होता है, गेहूं चावल वगैरह हो गया, और एक ग्रुप हमने बना दिया, इसका नाम हमने रख दिया लेग्यूम्स, ठीक है। तो लेग्यूम्स एक तरह के ग्रुप हैं फूड के। तो जो लेग्यूम्स के प्लांट होते हैं, यानी ऐसे पौधे जिसको हमने लेग्यूम्स की कैटेगरी में रखा है, तो उनकी जड़ों के अंदर ये प्रेजेंट होते हैं और उन्हें क्या करते हैं, नाइट्रोजन प्रोवाइड करते हैं। अब लेग्यूम्स ऐसे प्लांट होते हैं ना जिनको नाइट्रोजन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि उन प्लांट के अंदर प्रोटीन ज़्यादा होता है, और अभी हमने देखा था कि प्रोटीन के लिए नाइट्रोजन की ज़रूरत पड़ती है, तो प्रोटीन ज़्यादा उनको बनाना है, इसका मतलब नाइट्रोजन ज़्यादा यूज़ करेंगे, तो बैक्टीरिया इनको नाइट्रोजन प्रोवाइड कर देता है। यहाँ पर इमेज देख सकते हो, ये एक लेग्यूमिनस प्लांट है, उसकी ये रूट्स हैं, जड़ें हैं, और यहाँ गोल गोल ऐसे गांठ जैसा नहीं दिख रहा है, इसी के अंदर ये बैक्टीरिया रहते हैं। तो ये बैक्टीरिया प्लांट को नाइट्रोजन प्रोवाइड करते हैं, बदले में जो प्लांट है वो फूड प्रोवाइड करते हैं और शेल्टर यानी रहने की जगह देते हैं। तो इन्हें भी हम क्या कह सकते हैं, ये एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है, यानी एक कुछ प्रोवाइड करेगा, दूसरा वाला कुछ प्रोवाइड करेगा, आपस में एक दूसरे को अपनी अपनी चीज़ें शेयर कर लेंगे। अब ये जो एसोसिएशन है, ये जो ग्रुप है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है फार्मर के लिए, यानी राइजोबियम बैक्टीरिया और प्लांट का जो रिश्ता है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इससे होता ये है कि reduce the use of nitrogenous fertiliser, यानी जब नाइट्रोजन बैक्टीरिया प्रोवाइड कर देगा प्लांट को तो आपको बाहर से फर्टिलाइजर डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यानी ऐसे फर्टिलाइजर, देखो फर्टिलाइजर भी कई टाइप के होते हैं, उसमें से एक फर्टिलाइजर से एनकेपी हो गया, उसके अंदर नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, पोटेशियम होता है, ठीक है। तो ऐसे फर्टिलाइजर फार्मर को डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी जिनके अंदर नाइट्रोजन होते हैं, क्योंकि बैक्टीरिया ने प्रोवाइड कर दिया है। बहुत सारी जो पल्सेज यानी जो दाल होती है वो कहाँ से ऑब्टेन होती है, इसी लेगुमिनस प्लांट से, यानी ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनकी जड़ों के अंदर ये राइजोबियम बैक्टीरिया हमको मिलता है। तो इस चैप्टर में आपने ये सीखा कि बहुत सारे प्लांट्स ऑटोट्रॉप्स होते हैं, यानी खुद से अपना फूड बना लेते हैं। कुछ ऐसे प्लांट होते हैं जो कि पैरासिटिक होते हैं, या हम कह सकते हैं उसे सेप्रोट्रॉफिक होते हैं। पैरासिटिक जैसे कि हमने कस्कुटा देखा था, अमरबेल, जो कि दूसरों पर, दूसरे प्लांट के ऊपर लपट जाता है और उसके न्यूट्रिएंट्स लेता है। या आपके सेप्रोट्रॉफिक हो गए जो कि डेड और डिकेइंग मटेरियल के ऊपर ये ग्रो होने लगते हैं, जैसे गीली मिट्टी पे मशरूम ग्रो हो जाता है, सड़ने वाली लकड़ी के ऊपर ग्रो होने लगता है, ब्रेड जब खराब होने लगती है तो उसके ऊपर जो फंजाई ग्रो होने लगते हैं, तो फंजाई किसका एग्जाम्पल है, सेप्रोट्रॉफिक का है। तो ये न्यूट्रिएंट कहाँ से ऑब्टेन करते हैं, दूसरे ऑर्गेनिज्म से, यानी खुद से नहीं बनाते। सारे जो एनिमल हैं उनको हम किस कैटेगरी के अंदर रखेंगे, हेटेरोट्रॉप्स के अंदर, क्योंकि ये डिपेंड होते हैं प्लांट पे या फिर दूसरे एनिमल पे डिपेंड होते हैं फूड पे, यानी या तो प्लांट खाएगा या तो जैसे लॉयन हो गया, टाइगर हो गया, ये सब दूसरे एनिमल्स को खाते हैं।
हम ये कह सकते हैं जो आपके insectivorous plants होते हैं वो पार्शियली हेटेरोट्रॉप्स होते हैं, यानी पूरी तरह से हेटेरोट्रॉप्स नहीं होते, क्योंकि इंसेक्टिवोरस में क्या होता है, ऐसे प्लांट होते हैं जो कि इंसेक्ट खाते हैं, लेकिन हमने ये भी देखा था कि वो Photosynthesis भी करते हैं, यानी खुद से अपना खाना बनाते हैं, यानी कुछ कह सकते हो वो ऑटोट्रॉफिक भी होते हैं और इंसेक्ट खाते हैं, यानी दूसरों भी थोड़ा सा डिपेंड रहते हैं, तो वो आपके हेटेरोट्रॉप्स ही हो गए। ठीक है, तो इन दोनों का मिक्सचर रहता है, यानी आधा हेटेरोट्रॉप्स होते हैं और आधा वो ऑटोट्रॉप्स होते हैं, इसीलिए हम पार्शियल हेटेरोट्रॉप्स इन्हें कह रहे हैं। तो यहाँ आकर ये चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। जो भी एक्सरसाइज है उसका अगर आप कहोगे तो मैं उसकी वीडियो बना दूंगा। ठीक है, बाकी पढ़ने वाली चीज़ यहाँ पर हमारी कंप्लीट हो जाती है। इस चैप्टर की और वीडियोस अगर आपको देखनी है तो इस तरह से आपका मोबाइल होगा, वीडियो प्ले हो रही होगी, पहले तो आप वीडियो को लाइक कर लो, इधर लाइक का बटन होगा, और सब्सक्राइब कर लो चैनल को, उसके बगल में एक बेल का आइकन है, उस पर क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर देना है, जिससे जब भी नई वीडियो आएगी आपको मैसेज आ जाएगा। अब वीडियो के नीचे एक डाउन एरो होगा, उस पर आपको क्लिक करना है। स्क्रॉल डाउन करोगे तो इस चैप्टर की जितनी भी वीडियोस हैं उन सब का लिंक आपको मिल जाएगा। Part 1, part 2, part 3 इस तरह से करके होगा, और उसके सामने जो भी ब्लू कलर से लिंक होगा उस पर क्लिक करोगे तो वो पार्ट वाली वीडियो प्ले होने लगेगी। और नीचे आओगे तो यहाँ पर और भी जो सब्जेक्ट्स हैं उनकी प्लेलिस्ट का लिंक आपको मिल जाएगा। जैसे class 7 science है ना, तो उसके सामने वाले लिंक पे क्लिक करोगे तो class 7 science की प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगी, वहाँ पर सारे ही चैप्टर्स की वीडियो आपको मिल जाएगी। Okay, thank you.